तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज का ये जो ये वीडियो है ना, ये urduforbeginners यानी कि ufb का पार्ट 37 है। जी हाँ, 37। और आज से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है पास्ट टेंस से बने सेंटेंसेस को उर्दू में लिखने और पढ़ने का सिलसिला। जी हाँ, पास्ट टेंस में जैसा कि आप लोग जानते हैं पास्ट टेंस को चार भागों में बांटा गया है। पहला तो है सिंपल पास्ट, उसके बाद से पास्ट कंटिन्यूअस, फिर पास्ट परफेक्ट और फिर पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस। इंग्लिश में आप लोग पढ़े होंगे, अब नहीं भी जानते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग यहाँ पर उर्दू सीखने वाले हैं, बस इंग्लिश का फंडा जो मेथड है ना हम उर्दू में ला दिए हैं। तो पास्ट टेंस का जो सबसे पहला आप बोल सकते हैं टाइप है simplepasttense, जिस सेंटेंस के लास्ट में simplepasttense में उस तरह के सेंटेंस आते हैं, उस तरह के जुमले आते हैं जिस जुमले के लास्ट में ता था, ती थी और ते थे होते हैं। जैसे कि वह जाता था, वह खाता था, वह पढ़ती थी, वह सोती थी, वह मारती थी, वह पीटती थी, वो लोग हमें बोलते थे, वे लोग जाते थे, वे लोग खाते थे, वे लोग दौड़ते थे। तो लास्ट में ता था, ती थी, ते थे आ रहा है ना। तो इस तरह के सेंटेंसेस यानी कि जुमले को आज के इस वीडियो में हम लोग उर्दू में लिखना और पढ़ना सीखने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का वीडियो, इसीलिए अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। So now without any delay let's go to start. Start करते हैं वीडियो को और स्टार्टिंग में ही आप लोग शेयर कर दीजिए जितना ज़्यादा हो सके और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाया करें आप लोग। जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाती हूँ तो लाइक ज़रूर कर दें। स्टार्टिंग में ही आप लोग लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि जब भी वीडियो अपलोड होगा नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक है, तो चलिए सभी तरह का सेंटेंस है, मतलब simplepasttense में निगेटिव सेंटेंस भी रखी हूँ और सवालिया जुमला भी है, जिस जुमले में सवाल हो कि तुम क्या सोचे, क्या आप मुझे पूछते थे, तुम लोग किस तरह पढ़ते थे, तुम कहाँ जाते थे, तुम किससे बात करते थे। सवाल जिस सेंटेंस में हो उस तरह के सेंटेंस जुमले को कहते हैं सवालिया जुमला। तो सवालिया जुमला को कैसे लिखा जाता है, पढ़ा जाता है, निगेटिव सेंटेंस, सभी तरह के सेंटेंस को मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ। आज के इस वीडियो में हम लोग फुल्ली डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला सेंटेंस यानी कि जुमला लिखा हुआ है मैं जाता था। याद रखिएगा सेंटेंस को उर्दू में कहते हैं जुमला। क्या कहते हैं? जुमला। देखिए बाहर से ज़रा नॉइजिंग आ रहा है, आवाज़ें आ रही है, उसको इग्नोर करते चलना है और यहाँ पर फोकस करना है। ठीक है, बाहर अब लोगों को कितना मना किया जा सकता है और ख़ासतौर से बच्चों को, ठीक है, तो उसको इग्नोर करते चलना है, यहाँ पर फोकस कीजिए। मैं जाता था, ये जो सेंटेंस है ना, सेंटेंस को उर्दू में क्या कहते हैं? जुमला। और वर्ड शब्द को उर्दू में कहते हैं लफ्ज़ और लेटर यानी कि अक्षर को उर्दू में हर्फ कहते हैं। ये तीनों याद रखना है आप लोगों को। तो ये एक सेंटेंस है। इस सेंटेंस, इस जुमले में सबसे पहला शब्द है मैं। मैं को लिखिए उर्दू में सबसे पहले। इतना तो आप लोग जानते हैं कि हिंदी जो है ना वो बाएं से दाएं की तरफ लिखा जाता है और पढ़ा जाता है, लेकिन उर्दू हम लोग दाएं से बाएं की तरफ लिखते भी हैं और पढ़ते भी हैं। तो मैं भले ही इधर मतलब बायां हाथ की तरफ लिख, इधर से पढ़ा जा रहा है मैं जाता था, लेकिन उर्दू में मैं किधर लिखेंगे, इधर लिखेंगे, मतलब उल्टा पढ़ेंगे हम लोग, दाएँ से बाएँ की तरफ। तो मैं को लिखिए यहाँ पर, मैं आप लोगों को बताई हूँ ना, मैं ऐसे लिखा जाता है। अगर आप लोग स्टार्टिंग से वीडियो देखते आ रहे हैं तो आप लोगों को अभी तक तो पता ही चल गया होगा कि मैं, हाँ, हूँ, हे, है कैसे लिखा जाता है, इतना तो पता चल गया होगा। तो ये देखिए मैं, मीम के ऊपर ज़बर और बड़ी जुड़कर मैं और नून गुन्ना, मैं के ऊपर बिंदु वाला ना रहता है ना, इसके लिए नून गुन्ना का यूज़ होता है। तो ये हो गया मैं। और जाता, ज है, ज को उर्दू में कहते हैं जीम, और जिम में अलिफ जोड़ दीजिए तो जा, और ते से ता होता है और ते में अलिफ जोड़ दीजिए तो ता, तो जा ता। देखिए जब मैं लिख रही हूँ तो आप लोग वीडियो को जूम कर ले ताकि बड़ा बड़ा दिखाई दे, छोटा छोटा उतना साफ क्लियर आप लोग को नहीं दिखाई दे रहा होगा, और आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट करके भी बोलते हैं, तो आप लोग जूम कर ले और क्वालिटी बढ़ा लें, ठीक है। और उसके बाद में है लास्ट में था। सोचिए था को उर्दू में क्या कहते हैं, था को किस तरह लिखा जाता है उर्दू में, इस तरह से लिखा जाता है, ते होता है और इसी ते में ते में एच यानी एच यानी कि हे जोड़ देते हैं, ये वाला हे, तो ये दोनों जो है ना जुड़कर इस तरह लिखा जाता है था। तो ये तो हो गया था, लेकिन यहाँ पर क्या है था, यानी कि इसी था में अलिफ जोड़ दीजिए तो था, मैं जाता था, ख़त्म। कितना आसानी से हम लोग लिख लिए, मैं जाता था, ख़त्म। ये हो गया मैं, ये हो गया जा और ये हो गया था, मैं जाता था। अब देखिए क्योंकि ये पास्ट टेंस है ना, तो पास्ट टेंस में आप लोग को था थे थी मिलेगा ही, तो आप लोग याद कर लीजिए। जिस तरह आप लोग हिंदी में हिंदी में बोल रहे हैं, जिस तरह आप लोग प्रेजेंट टेंस में याद कर लिए थे कि है इस तरह से लिखा जाता है, है ऊपर बिंदु वाला रहेगा तो इस तरह से लिखा जाता है, हो इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है उर्दू में, और हूँ जो है ना इस तरह से लिखा जाता है। ये आप लोग प्रेजेंट टेंस में याद किए थे क्योंकि प्रेजेंट टेंस क्लास में है, है, हो, हूँ आता है, लेकिन अभी हम लोग पास्ट टेंस पढ़ रहे हैं तो पास्ट टेंस में था, थे, थी आएगा। जैसे कि देखिए था, थी, थे, ये वाला थे, ये ये वाला थी। तो इसको याद कर लीजिए आप लोग हमेशा के लिए कि उर्दू में था को इस तरह से लिखा जाता है, ये हो गया था, देख रहे हैं था, और थे को इस तरह से लिखा जाता है, थे जो है ना इसको इस तरह से लिखा जाता है। कैसे ये थे लिखा जाता है, लिखा गया है, मैं आप लोगों को बता भी दे रही हूँ। देखिए था है, था, था इस तरह से लिखते हैं, और इसको थे बनाने के लिए इस थ में एक ही मात्रा है ना, थे बनाने के लिए हम इस थ के ऊपर ज़बर लगाकर इसमें बड़ी ये जोड़ देते हैं। तो जब इन दोनों को जोड़ेंगे तो किस तरह से लिखा जाएगा, ऊपर ज़बर तो लिखेंगे नहीं, मन में मानेंगे, बस ये जो बड़ी है ना इसी थ में आकर जुड़ जाएगा। इसीलिए जो ये जो थे है ना इसको इस तरह उर्दू में लिखा जाता है, तो ये याद रखना है, ठीक है। था इस तरह से लिखा जाता है और थे इस तरह से लिखा जा, लिखा जाता है। अब इसको मिटाकर इसी के जस्ट सामने मैं लिख दे रही हूँ थे, ठीक है, ये हो गया थे, था इस तरह, थे इस तरह, और एक ये वाला थे होता है, ये ऊपर बिंदु वाला थे, जैसे कि हम लोग खाना बनाते थे, यानी कि ऊपर बिंदु वाला न रहेगा। तो इसको उर्दू में कैसे लिखेंगे, देखिए था ये हो गया, और एक ही मात्रा में बदलने के लिए ऊपर ज़बर लगाकर और बड़ी ये जोड़ दिए, तो ये तो सिर्फ ये वाला थे हो गया, लेकिन यहाँ पर ऊपर बिंदु वाला न के लिए हम इसमें नून गुन्ना भी जोड़ेंगे, इसको कहते हैं नून गुन्ना। अब इन तीनों को जोड़ेंगे तो किस तरह बन जाएगा, ये देखिए ये था हो गया, था के ऊपर ज़बर मान लिए और ये जो बड़ी है ना इसमें आकर अपना शक्ल चेंज करके इस तरह जुड़ जाएगी और ये नून गुन्ना इसी में आकर जुड़ जाएगा। तो ये ऊपर बिंदु वाला न वाला जो थे होता है, इस थे को उर्दू में इस तरह से लिखा जाता है, याद कर लेना है, ठीक है। तो थे हो गया इस तरह, ऊपर सिंपल वाला थे है तो इस तरह लिखा जाएगा और ऊपर बिंदु वाला नौ वाला थे है तो इस तरह थे लिखेंगे, ठीक है। तो इसको मैं वापस इसके जस्ट सामने में लिख देती हूँ, ये हो गया थे। इस तरह से आप लोग को कभी भी लास्ट में अगर थे देखने को मिल जाए इस तरह का तो आप लोग उर्दू में इस तरह लिखेंगे, ठीक है। था थे थे हो गया, मतलब दो बार ये वाला थे और ये वाला थे, और एक आता है थी, जी हाँ ये वाला थी, तो इसको कैसे लिखेंगे, थी थी इसको लिखेंगे, इसको भी देखिए ये हो गया था, और इस थी में कौन सा वाला ई की मात्रा है, तो बड़ी वाली ई की मात्रा है। और जब भी, भी किसी अक्षर को बड़ी वाली ई की मात्रा में बदल देते हैं तो हम उस अक्षर के नीचे ज़ेर लगाकर उसमें छोटी ये जोड़ देते हैं। तो अब इन दोनों को जोड़ दीजिए तो ये था है था था, और इसके नीचे ज़ेर मान लिए, ये वाला ज़ेर क्योंकि लिखेंगे नहीं, और छोटी ये इसी में आकर जुड़ जाएगी, तो इस तरह से लिखा जाता है थी, ठीक है। थी इस तरह से लिखना है। तो चलिए इसी के जस्ट सामने मैं लिख दे रही हूँ। ये मैं आप लोगों को ज़रा डीपली बता दी कि क्यों इस तरह से लिखा जाता है, ताकि कहीं पर भी लिखा हो तो आप आसानी से लिख सके उर्दू में। तो ये हो गया क्या, थी, ठीक है। ज़रा मैं इसको अच्छा से लिख दूँ, फास्ट लिखती हूँ तो फिर गलत हो जाता है कभी कभी। ये हो गया थी, इतना आप लोग याद कर लीजिए। पास्ट टेंस के लास्ट में था थे थी आप लोगों को देखने को मिलेगा और आसानी होगा आप लोगों को पढ़ने और लिखने में। तो मैं जाता था, ये पहला सेंटेंस हो गया। अब देखिए वह आई, वह तो लिखना आसान है, वाव से वह और हे से अ, वह हो गया। और आई, अ को उर्दू में अलिफ कहते हैं, अलिफ लिख दीजिए और इसी के ऊपर मद लगा देंगे तो आ हो जाएगा, ठीक है, आ हो गया। और देखिए ई है, ये क्या है, ये ई, तो य को उर्दू में क्या कहते हैं, ये कहते हैं, तो ये हो गया ये, ठीक है। और इस ये में बड़ी वाली ई की मात्रा है, ये है, तो किसी भी अक्षर को बड़ी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उस अक्षर के नीचे ज़ेर लगाकर उसमें छोटी ये जोड़ देते हैं। तो इस ये के नीचे ज़ेर मानकर हम लोग छोटी ये जोड़ दिए, क्योंकि ज़ेर तो लिखेंगे नहीं, मन में मानेंगे, ज़बर ज़ेर पेश वगैरह नहीं लिखा जाता है। तो छोटी ये के नीचे ज़ेर मानकर हम लोग ये छोटी ये जोड़ दिए, क्योंकि छोटी वाले य से ये य हो जा रहा था, लेकिन इसको बड़ी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए ये वाला छोटी ये लगाकर ज़ेर मानना पड़ा। तो ये हो गया ई, बड़ी वाली ई, तो वह आ ई, वह आई, ठीक है। इस तरह से भी हो सकता है, इस तरह से भी आप आई लिख सकते हैं, लेकिन इस तरह उर्दू में नहीं देखने को मिलेगा आप लोग को कहीं पर भी। ये लिखने के लिए हम लोग इस तरह से लिखते हैं। देखिए हमजा से अ होता है और हमजा के नीचे ज़ेर लगाकर इसमें छोटी ये जोड़ देंगे तो भी तो ये ई पढ़ा जाता है ना, इसको भी ई पढ़ सकते हैं। या फिर आई इस तरह से भी लिखा जाता है, आई, ठीक है, और इस तरह से भी लिखा जा सकता है आई। तो आप चाहें तो ये जो है ना ई, जब इन दोनों को जोड़ेंगे तो इस तरह से जुड़ जाएगी, ठीक है, इस तरह से लिखा जाएगा। हमज़ा जो है ना ऊपर छोटा होकर चला जाएगा और ई जो है ना ये छोटी है इस तरह बन जाएगी, और इस तरह हमज़ा के नीचे ज़ेर जुड़कर छोटी है। इस तरह इस हम लोग इसको क्या पढ़ सकते हैं, ई भी पढ़ सकते हैं या फिर ये वाला ई भी पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर ये वाला ई का भी यूज़ कर सकते हैं और लिख सकते हैं वह आई, या फिर आप ये वाला का भी यूज़ कर सकते हैं आई, लेकिन बहुत कम इस तरह का यूज़ होता है, इस तरह का यूज़ होता ही नहीं है उर्दू में। आई उर्दू में इसी तरह से लिखा जाता है, वह आई, वह गई, वह सोई, तो लास्ट में इसी तरह का ई आप लोगों को देखने को मिलेगा। अब मान लीजिए गई लिखना है तो गाफ से ग होता है और इसी में ये ई जो है ना ई, ई बस ले जाकर इस तरह चिपका दीजिए तो ग और ई गई। याद रखना है, अगर लास्ट में ई आ रहा है, वह गई, दौड़ी, सोई, लास्ट में ई आ रहा है तो आप लोग यही वाले ई का यूज़ करेंगे, ये वाले, एक बार बड़ा सा मैं लिख रही, ये वाले ई का यूज़ करेंगे। मान लीजिए गई लिखना है तो गाफ से ग हो गया और ये वाला ई ले जाकर इसमें चिपका दीजिए ऐसे गई। सोई लिखना है तो सीन के ऊपर पेश और वाव जुड़कर सो, और लास्ट में ये जो ई है ना ले जाकर चिपका दीजिए तो सोई हो गया, गई, सोई। तो लास्ट में अगर ई है तो ये वाले ई का यूज़ करना है आप लोग, ये भी परमानेंट अपने माइंड में फिट कर लीजिए। लास्ट में अगर ई रहेगा तो कौन से वाले ई का यूज़ करेंगे, किस तरह उर्दू में लिखेंगे ई, तो इसी तरह लिखेंगे, ध्यान में रख लीजिए। जिस तरह यहाँ पर अलिफ के ऊपर मत जुड़कर आ और ये हो गया ई, ठीक है। आई होप आप लोगों को यहाँ पर समझ में आ गया होगा। ज़रा मैं मिटा देती हूँ और रफ टाइप का भी दिख रहा है, जा ये तो मिट गया। वो अस्पताल, वे लोग अस्पताल नहीं देखें, अच्छा यहाँ पर नहीं और देखें हो गया। चलिए इसको मैं मिटा देती हूँ, ये हो गया, और इसको भी मिटा देती हूँ क्योंकि यहाँ पर आई रहेगा, वह आई एक ही आई लिखना लिखा जाएगा तो बेहतर रहेगा। चलिए आगे देखते हैं। मैं सोचती थी, तो मैं में ऊपर बिंदु वाला न रहेगा, कभी भी मैं आप लोग बोलेंगे तो उसमें ऊपर वाला बिंदु वाला न थोड़ा सा मैं नून गुना दिखाई प्रोनाउंसिएशन में भी दिखता है, ठीक है। तो देखिए मैं किस तरह से लिखा जाता है आप लोग जानते ही हैं, मैं इसी तरह से लिखा जाता है। चाहे मैं लिखना हो उर्दू में, चाहे मैं लिखना हो, ये भी याद कर लीजिए। ज़रा मैं इसको अच्छा से लिख दूँ मिटा कर, और इसको भी बॉक्स में डाल देती हूँ। चाहे मैं लिखना हो या फिर मैं लिखना हो, ये वाला मैं लिखना हो या फिर ये वाला मैं लिखना हो, दोनों को उर्दू में ना इसी तरह लिखते हैं, इसी तरह लिखते हैं। आप लोग जूम कर कर देख लीजिए इसको, ठीक है, इसी तरह लिखते हैं मैं। तो यहाँ पर क्या है मैं, तो मैं हो गया, और सोचती तो सीन के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए सो, और देखिए आधा चौ हो गया, यानी कि आधा चे से चौ और ती, इसी में ते जोड़ दीजिए, ते से त हो गया, और ते के नीचे ज़ेर मानकर इसमें छोटी ए जोड़ दिए तो बड़ी वाली ती, तो सोचती।
सोचती, सोचती और थी, थी किस तरह से लिखा जाता है देख लीजिए, थी इस तरह से लिखा जाता है। ये हो गया था और था के नीचे ज़ेर मानकर इसमें छोटी ये जोड़ दिए तो थी, तो मैं सोचती थी। कितना आसान है, कहीं पर भी अब इस तरह का सेंटेंस लिखा हुआ दिख जाए उर्दू में तो आप लोग आसानी से पढ़ नहीं सकते हैं, बिल्कुल पढ़ सकते हैं। मैं जाता था, कहीं पर भी लिखा हुआ रहेगा आप लोग आसानी से पढ़ सकते हैं। वह आई, वह गई, वह सोई, वह दौड़ी, मैं सोचती थी, मैं जाती थी, मैं खाती थी, ठीक है, जो भी हो आप लोग आसानी से पढ़ सकते हैं। और वे लोग अस्पताल नहीं देखें, पढ़ भी सकते हैं और लिख भी सकते हैं, दोनों कर सकते हैं। वे लोग, मैं आप लोगों को बताई हूँ कैसे लिखा जाता है, इस तरह से लिखा जाता है। इसको वे लोग भी पढ़ सकते हैं आप लोग और वह लोग भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और अस्पताल लिखना तो और भी ज़्यादा आसान है। अ को अलिफ कहते हैं उर्दू में, अलिफ से अ हो गया, और सौ है आधा सौ, तो इसको सीन कहेंगे, आधा सीन से आधा सौ, ठीक है। और प, प को उर्दू में कहते हैं पे, तो ये हो गया पे, पे से प और ता, इसी में ते जोड़ दीजिए, ते से ता हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर क्या है ता, तो इसी ते में अलिफ जोड़ दीजिए तो ता, और ल, ल को उर्दू में कहते हैं लाम, तो ये हो गया अस प ता ल, अस्पताल। वह लोग अस्पताल नहीं, नहीं भी लिखना बताई हूँ कैसे लिखा जाता है, आधा नून से न होता है और ही है, ह को उर्दू में कहते हैं हे, ये हो गया हे। और इसी हे के नीचे ज़ेर मानकर इसमें ये छोटी ये जोड़ दिए तो ये हो गया ही, लेकिन ऊपर बिंदु वाला न भी तो देखना है, इसके लिए यहाँ पर नून गुन्ना जोड़ देंगे तो ये हो गया न और ही, नहीं। अब ज़रा मैं इसको अच्छा से लिखूंगी ना तो देखिए किस तरह दिखाई देगा, इस तरह दिखाई देगा। नून से न, हे के नीचे ज़ेर मानकर इसमें छोटी ये जोड़ दिए तो ही, और नून गुन्ना से ऊपर बिंदु वाला ना तो नहीं, तो वह लोग अस्पताल नहीं। और देखें, दाल से द होता है और इसके नीचे ज़ेर मानकर और बड़ी ये जोड़ दिए तो ये हो गया दे। और खे, ख को उर्दू में कहते हैं क्या, खे कहते हैं, ये हो गया खे, तो ये हो गया ख, इस तरह उर्दू में लिखा जाता है ख, ठीक है। खे से तो ख हो गया, लेकिन यहाँ पर ख में ए की मात्रा है तो इसको भी ए यानी कि खे बनाने के लिए इस ख के नीचे ज़ेर मानकर इसमें भी बड़ी ए जोड़ देंगे तो ये हो गया खे। लेकिन देखिए खे के ऊपर क्या है, ऊपर है बिंदु वाला न, तो इसके लिए भी यहाँ पर हम लोग नून गुन्ना का यूज़ कर देंगे। तो देखिए ये हो गया दे और ये हो गया ख के नीचे ज़ेर और छोटी ए जुड़कर बड़ी ए जुड़कर खे और नून गुन्ना, तो दे और खे, देखें। तो वह लोग अस्पताल देखें या फिर वे लोग अस्पताल नहीं देखे, नहीं ना है, मैं नहीं बोलना भूल गई, वह लोग अस्पताल नहीं देखे या फिर वे लोग अस्पताल नहीं देखे, आप लोग दोनों पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, हम लोग खाना बनाते थे, तो हम लोग लिखना तो बहुत ही ज़्यादा आसान है। ये हो गया हम, हे से हम, मीम से मा हम, और ये हो गया लो, ये हो गया लो और ये हो गया ग, हम लोग। और खाना, ये हो गया ख और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो खा, और ये हो गया न और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो ना, तो हम लोग खाना बनाते, तो ये हो गया ब और ये हो गया न और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो ना, और ते से त, लेकिन इसको एक ही मात्रा में बदलने के लिए इसी ते के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी ये जोड़ देंगे, तो ये हो गया ते, तो बनाते, बनाते, हम लोग खाना बनाते। और थे, थे देखिए तो इस तरह से लिखा जाता है, हम लोग खाना बनाते थे, ठीक है, ये हो गया हम लोग खाना बनाते थे। कितना आसान है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तुम क्या सोचे, तुम क्या सोचे, तो ये तो हो गया तुम, कितना आसान है, ते के ऊपर पेश मान लिए तो छोटा वाला तू और मीम से म, तुम, ठीक। क्या, क्या भी लिखना आसान है, ये हो गया काफ से क और इसी काफ में ये जोड़ दिए या और ये में अलिफ जोड़ कर या, तो क्या, तुम क्या, ठीक है, तुम क्या सोचे। सीन के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो सो और चे, ये हो गया चे से च, लेकिन चे में च में एक ही मात्रा है तो इस चे के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी ये जोड़ दिए तो ये हो गया चे, तो सो और चे, तुम क्या सोचे, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क, क्योंकि ये सवालिया जुमला है, ठीक है। उसी तरह क्या आप मुझे पूछते थे, इसी तरह इसी मेथड का यूज़ करते हुए आप लोगों को लिखना है, ठीक है। तो मेरे लिखने से पहले आप लोग वीडियो को पॉज करके खुद से लिखने की कोशिश करें और फिर मिलाएं कि हाँ आप लोग सही लिखे हैं कि नहीं, ठीक है। तो चलिए अगला है क्या आप मुझे पूछते थे, और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करें। देखिए इस चीज़ में आप लोग कंजूसी ना करें, आप लोग को समझ में आता है तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें और लाइक लेकिन एक ही बार किया जाता है, लाइक कर दें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हैं तो Subscribe कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। क्या आप मुझे पूछते थे, तो ये हो गया क्या, ठीक है, आप अलिफ के ऊपर मत जुड़कर आ, और ये हो गया पे से प, कितना आसान है आप लिखना। और मुझे, ये हो गया मीम से माँ और मीम के ऊपर पेश मान लिए तो छोटा वाला मुंह, ठीक है, मुंह हो गया। और झे, झ इस तरह से लिखा जाता है, देखिए झ इस तरह से लिखा जाता है, बस इसी झ को यहाँ पर लाकर ऐसे चिपका दिए झ, लेकिन ये झ है ना, यहाँ पर क्या है झे, यानी कि झ में एक ही मात्रा है, तो इसे झे बनाने के लिए, एक ही मात्रा में बदलने के लिए इस झ के नीचे ज़ेर मानकर और बड़ी ये जोड़ देंगे तो ये हो गया झे, मुँह और झे। तो क्या आप मुझे पूछते, पे से प होता है, लिख दीजिए, ये पे से तो प हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है पू है, और इस पू में कौन सा वाला ऊ की मात्रा है तो बड़ा वाला ऊ की मात्रा, तो पे के ऊपर पेश मारकर इसमें वाव जोड़ दीजिए, ये हो गया पू। और छ किस तरह से लिखा जाता है, इस तरह से लिखा जाता है, ये हो गया छ, और इसी में ते जोड़ दीजिए, ते से त, लेकिन यहाँ पर त नहीं ना है, ते है, यानी कि एक ही मात्रा है, तो इस त के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दे, तो पू छ और ते, पूछते, और ये हो गया थे, पूछते थे, कितना आसान है।
क्या आप मुझे पूछते थे? बताइए। आप लोग इस तरह सवाल करते होंगे अपने डेली लाइफ में, बहुत सारा सेंटेंस है जो आप लोग यूज़ करते हैं। तो क्या आप मुझे पूछते थे? आगे देखिए, तुम लोग किस तरह पढ़ते थे? तो तुम, सबसे पहले तुम लिख दीजिए, तुम और लोग, ये हो गया लोग। तुम लोग किस, किस लिखना आसान है, काफ से क और उसके ऊपर का, अच्छा इसकी है ना, तो की में देखिए कौन सा वाला ई की मात्रा है, छोटा वाला ई की मात्रा है, तो काफ के नीचे ज़ेर मान लेंगे तो छोटा वाला ई मात्रा में बदल जाएगा, की हो जाएगा, क्योंकि छोटा वाला ई की मात्रा में बदलने के लिए सिर्फ ज़ेर लगा दिया जाता है, तो हम लोग ज़ेर लिखेंगे नहीं ना, मन में मानेंगे। तो इस काफ के नीचे ज़ेर मान लिए तो की, और सीन से स, तो किस हो गया, और तरह, तो से त, रे से र, त र, और ये लास्ट में हे से ह, तो तरह, त र ह, तरह। तो तुम लोग किस तरह पढ़ते, पे से प होता है और इसी में ढ जोड़ दिए, ढ, और लास्ट में ते से त होता है और इसके नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए तो पढ़ते हो गया, पढ़ते। और थे, थे किस तरह से लिखा जाता है याद कर लीजिए इस तरह, थे, पढ़ते थे, तुम लोग किस तरह पढ़ते थे। आगे बढ़िए, सना हर रोज़ कहाँ जाती थी? सना लिखना आसान है, सीन से स होता है और नून से ना होता है, और इसी नून में अलिफ जोड़ दीजिए तो सना हो जाएगा। देखिए सना लिखना कितना आसान है, सना। ज़रा इसको मैं अगर अच्छा से लिखूँगी ना तो इस तरह से लिखा जाएगा, सना, सना, ठीक है। हर, हे से ह होता है और इसी में रे जोड़ दीजिए, क्या हो गया, हर, ह और र, हर और रोज़, तो रे से रा, रे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो रो, और ज, ज को जे कहते हैं, तो ये हो गया रोज़। और कहाँ, काफ से क होता है और इसी में ये हे जोड़ दिए, हे में अलिफ, तो क हा और ऊपर चांद वाले न के लिए यहाँ पर नून गुन्ना का यूज़ कर देंगे, तो ये हो गया। एक मिनट ज़रा यहाँ पर काफ अच्छा से बना दूँ, ये हो गया काफ से क, हे में अलिफ जोड़ कर हा और नून गुन्ना से ऊपर चांद वाला ना, तो क और हा और नून गुन्ना कहाँ, ठीक है। और जाति, जिम से जा, इसी में अलिफ जोड़ दिए तो जा, और ती, ते से त होता है, इस ते के नीचे ज़ेर मानकर इसमें छोटी ये जोड़ दिए तो ती, जा ती और थी, ये हो गया थी। कितना आसान है लिखना, बस आप लोग मेथड समझ गए तो फटाफट आप लोग बना सकते हैं, ठीक है। और इतना सेंटेंस हम लोग बना लिए तो आई होप आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा कि किस तरह से लिखा जाता है। वह क्यों झगड़ा करता था, तो वह, वह सबसे ज़्यादा आसान है लिखना, वह और क्यों, देखिए काफ से क और ये के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो यो, और नून गुन्ना से ऊपर बिंदु वाला ये न हो गया, तो वह क्यों। और झगड़ा, झ इस तरह से लिखा जाता है, झ हो गया और फिर ग है तो ग, ये हो गया ग, गाफ से ग, झ ग, और ड़ है, ड़ को उर्दू में ड़े कहते हैं, ड़ हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है ड़ा, ड़े में अलिफ जोड़ दीजिए, ड़ा ये अलिफ हो गया, ड़े में अलिफ जोड़ कर ड़ा, तो झ ग ड़ा झगड़ा। और करता, काफ से क होता है और इसमें र जोड़ दीजिए कर, और ते से त होता है रुक जाइए, ये हो गया ते से त और इसमें अलिफ जोड़ दीजिए ता, तो करता। और था, था लिखना कितना आसान है, था, वह क्यों झगड़ा करता था। इतना दस सेंटेंस हम लोग लिख दिए कितना आसानी से। बस चलिए अब मैं बोर्ड मिटाती हूँ और आगे क्या करना है मैं आप लोगों को समझाती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए यहाँ पर बोर्ड पर ध्यान दीजिए, मैं चार सेंटेंस लिख दी हूँ। अब आप लोगों के होमवर्क की बारी है। चार सेंटेंस है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। पहला दूसरा तो मैं अभी आप लोगों को पढ़कर बता दूंगी, तीसरा चौथा आप लोगों को पढ़ना है और कमेंट में लिख कर बताना है कि ये क्या पढ़ा जाएगा, मतलब ये क्या लिखा है, आप लोग कमेंट में लिख कर बताएंगे। चलिए पहला दूसरा पढ़कर मैं बता दे रही हूँ। देखिए प है और ह है, पे से प, है से ह और लाम के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी जोड़ दिया गया है, यानी कि ले बना दिया गया है। तो प ह ले, ये क्या लिखा गया है, पहले। यहाँ पर मैं लिख दूँ पहले, और तुम क्या है, तुम, पहले तुम परेशान, पे से प, रे के नीचे ज़ेर मानकर और ये बड़ी जोड़ दिया गया रे और शीन में अलिफ जोड़कर शाह, नून से ना, परेशान, ठीक है। पहले तुम परेशान नहीं, डायरेक्ट दिख जा रहा है ये क्या लिखा गया है, नहीं, नून से ना, है के नीचे ज़ेर मानकर और छोड़िए जोड़ दिया गया नहीं, नु गुन नु गुन्ना से ऊपर बिंदु वाला ना, तो ये हो गया नहीं, ठीक है। और रहते, ये है रहते, रहते और ये हो गया थे, पहले तुम परेशान नहीं रहते थे। पहला सेंटेंस कितना आसानी से। इसी तरह आप लोगों को भी पढ़ना है। देखिए ये लिखा गया है हम और ये लिखा गया है लोग, कितना आसान है, हम लोग। दूसरा का भी मैं हिंदी लिख दे रही हूँ, हम लोग, ठीक है, हम लोग हो गया। उसके बाद क्या है, बहुत, बे से ब और ये हे है, हे के ऊपर पेश मान लिया गया है तो हु, अगर बे से ब और हे से ब मानते बहुत थोड़ा ना पढ़ा जाएगा या फिर बहित थोड़ा ना पढ़ा जाएगा, बहुत यानी कि ऊपर क्या है, पेश है, तो बहुत, हम लोग बहुत। अलिफ से अ, दाल में अलिफ जुड़कर दा और सीन से स, क्या ये अदास पढ़ाएगा या इदास पढ़ाएगा, उदास पढ़ा जाएगा, यानी कि अलिफ के ऊपर क्या है, पेश है, तो ये उदास पढ़ा जाएगा। इसी तरह आप लोगों को सेंस का यूज़ करना होता है। तो हम लोग बहुत उदास और थे, ये हो गया थे, हम लोग बहुत उदास थे, कितना आसान है। अब तीसरा और चौथा क्या लिखा गया है आप लोगों का, ये दोनों क्या है, होमवर्क है। और बस इतना ही पर आप लोगों का होमवर्क ख़त्म नहीं होता है। आज मैं आप लोगों को बहुत ही टफ होमवर्क दूंगी। ये दो तो आप लोगों को लिखना है, बताना है कि क्या लिखा गया है, इसको क्या पढ़ा जाएगा। प्लस आप लोगों का जो होमवर्क है ना वो ये है, मेन होमवर्क समझिए कि वो ये है कि आप लोगों को सबसे पहले अपने कॉपी में दस फल का नाम लिखना है, ठीक है। फल का नाम, फल फ्रूट का नाम, हिंदी में नहीं ना ही इंग्लिश में। अभी आप लोग क्या सीख रहे हैं, उर्दू सीख रहे हैं ना, तो दस फल का नाम आप लोग को उर्दू में लिखना है, ठीक है। ये हो गया। दूसरा काम आप लोग को क्या करना है, दस सब्जी का नाम लिखना है। किस चीज़ का नाम लिखना है, दस सब्जी का नाम। और तीसरा काम आप लोगों को ये करना है कि दस लड़का का नाम लिखना है, चौथा काम आप लोगों को ये करना है कि दस लड़की का नाम लिखना है, ठीक है। और पांचवा काम आप लोगों को ये करना है कि दस राज्य का नाम लिखना है, राज्य यानी कि स्टेट, ठीक है, राज्य का नाम लिखना है। फल को किस तरह उर्दू में लिखा जाता है, सब्जी को किस तरह, लड़का लड़की राज्य कैसे लिखा जाता है, ये भी आप लोगों को लिखना है, ठीक है ना। ये आप लोगों का होमवर्क है, मेन होमवर्क। ये तो छोटा मोटा है, दो ठो सेंटेंस है, आप लोग आसानी से पढ़ ही सकते हैं, लेकिन आप लोगों को जो मेन होमवर्क मिला है इसको हंड्रेड परसेंट जिम्मेदारी लेकर होमवर्क को बनाइए। दस फल का नाम, दस सब्जी, दस लड़का, दस लड़की, दस राज्य। जिस तरह आप लोग इंग्लिश में लिखते हैं, इंग्लिश लिखते हैं तो इंग्लिश में लिखा करते थे दस ठो फ्रूट का नाम, फिर वेजिटेबल का नाम, लड़का लड़की बॉय और गर्ल्स का नाम लिखते थे ना इंग्लिश सीखते वक्त। और यहाँ तक कि हिंदी सीखते वक्त दस लड़का लड़की शहर का नाम और दस फल का नाम, सब्जी का नाम लिखा करते थे। अब उसी मेथड को आप लोगों को उर्दू में ला देना है। उर्दू में अब आप लोग लिख कर बताइएगा। ये आप लोगों का होमवर्क है और आप लोगों को होमवर्क एकदम जिम्मेदारी के साथ पूरा करना है, ठीक है। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। जो कुछ भी आप लोगों को समझाई, आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में आप लोग लिख कर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो मैं उस कमेंट का जो भी आप लोगों का डाउट होगा उसका जवाब मैं उस डाउट को क्लियर अगले वीडियो में कर दूँ, ठीक है। चलिए वीडियो को शेयर वगैरह आई होप आप लोग कर ही दिए होंगे, जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे। देखिए जो लोग उर्दू को बढ़ावा देते हैं, उर्दू सीखना चाहते हैं, जो लोग उर्दू से मोहब्बत करते हैं, उन तक वीडियो को पहुंचाने की कोशिश करें। और जितने भी आप लोग के कांटेक्ट में लोग हैं ना, चारों तरफ शेयर कर दे, स्टेटस वगैरह लगा दें और वीडियो को लाइक करके ही जाए। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।